श्रिव पुरान विद्वेश्वर साहिता अध्याय नौमा लिंग पूजन का महत्व नंदिकेश्वर कहते हैं ब्रह्मा और विश्नु भगवान श्रिव को प्रणाम कर चुप चाप उनके दाएं बाएं भाग में खड़े हो गए उन्होंने पूजने महादेव जी को श्रिष्ट आसन पर बेठा कर पवित्र वस्तूं से उनका पूजन किया दीर्ग काल तक स्थिर रहने वाली वस्तूं को पुष्प वस्तू तथा अल्प काल तक टिकने वाली वस्तूं को प्राकरत वस्तू कहते हैं हार, नुपूर, कियूर, करीट, मनीमे, कुंडल, यग्योपवीत, उत्रिये, वस्त्र, पुष्प, माला, रेश्मी, वस्त्र, हार, मुद्रिका, पुष्प, तांबूल, कपूर, चंदन, एवं, अंगूर का अनुलोप, धूप, दीप, श्वेत, छत्र, व्यंजन, ध्वजा चवर, तथा अनेक दिव्य उपहारों द्वारा, जिनका वैभवानी और मन की पहुंच से परे था, जो केवल परमात्मा की योग्ये थे, उन्होंने ब्रह्मा और विश्णु ने अपने स्वामी महेश्वर का पूजन किया, इससे प्रसन होकर भगवान शिव ने दोनों द मेरे लिंग अर्थाद निराकार रूप की या मेरी मूर्ती अर्थाद साकार रूप की दिन रात निराहार रहकर अपनी शक्ति के अनुसार निश्चल भाव से यतोचित पूजा करेगा, वह मेरा परम प्रिये भक्त होगा, पूरे वर्ष भर निरंतर मेरी पूजा करने पर जो फल मिलता है, वह फल शिवरात्री को मेरा पूजन करके मनुष्य ततकाल प्राप्त कर लेता है जैसे पूर्ण चंद्रमा का उदै समुद्र की Вरिद्धी का अफसर है उसी परकार शिवरात्री की तिथी मेरे धर्म की वरिद्धी का समय है इस तिथी को मेरी स्तापना का मंगल में उत्सव होना चाहिए। मैं मार्ग शीर्ष मास में आदर नक्षत्र से युक्त पूर्ण मासी या प्रती पदा की जोतिर मैं स्तंब के रूप में प्रकट हुआ था। इस दिन जो भी मनुष्य पारवती सहित मेरा दर्शन करता है अर् अदिक फलप्राप्त होता है कि वानी द्वारा उसका वर्णन नहीं किया जा सकता। लिंग रूप में प्रकट होकर मैं बहुत बड़ा हो गया था। अतहे लिंग के कारण यह भूतल लिंग स्थान के नाम से प्रसिद्ध हुआ। जगत के लोग इसका दर्शन और पूजन कर सकें इसके लिए यह अनादी और अनंत ज्योती स्तंब अत्वा ज्योतिर में लिंग अत्यंत छोटा हो जाएगा। यह लिंग सब परकार के भोग सुलब कराने वाला तथा भोग और मोक्ष का एक मात्र साधन है। इसका दर्शन, स्पर्ष और ध्यान प्राणियों को जन मोक्ष प्राप्त होगा। मेरे दो रूप हैं साकार और निराकार। पहले मैं स्तंब रूप में प्रकट हुआ। फिर अपने सक्षात रूप में। ब्रह्म भाव मेरा निराकार रूप है। और महेश्वर भाव मेरा सक्षात रूप है। यह दोनों ही मेरे सिद्ध रूप मैं ही पर ब्रह्म परमात्मा हूँ, जीवों पर अनुग्रै करना मेरा कार्य है, मैं जगत की वृद्धी करने वाला होने के कारण ब्रह्म कहलाता हूँ, सर्वत्र स्थित होने के कारण मैं सब की आत्मा हूँ, सर्ग से लेकर अनुग्रै तक जो जगत सम्मंदी पांच कृत्त प्रत्का और निश्वल रूप मेरे ब्रह्म सवरूप का बोध कराता है। जो शिव तत्व के अनुशीलन में सक्षम नहीं है।